इस तो गाइज चोटय के सामने ये वह गेत है जहां से आपके entry होती है यहां से लोग आते हैं जैसे बजारों में तो मीना बजार का gate है तो यह लगा था ऑर हमाश। बड़ी बड़ी चीज के थी यहां पर अपने सामान बजार के लिए यहां से एंटी करेंगे बट फिर यहां से आपको छोटी-शोटी दुकां अलोट हुथी थी यह तो आपको मैं अंदर से बगल से दिखा देता हूं उस समय कि दुकाने कैसी थी तो ऐसी हुआ करती थी दुकाने देख सकते इसमें सामर रखने के लिए और बागी सारा सामन एक भी दुकान में बिलुकुल 19-20 का अंतर नहीं है बिलुकुल सारी दुकाने सेम बनाई गई हैं मित्रो हनुमान जी के बेटे का नाम मकरदवज है हनुमान जी का ये बेटा एक शक्तिशाली मचली से पैदा हुआ था ये तब हुआ जब लंका को पूरी तरह जलाने के बाद भगवान हनुमान अपनी पूच को समंदर में डुबा रहे थी ऐसा माना जाता है कि उस समय मकरदवज नाग की मचली ने उनका पसीना निगल लिया जिसके बाद ही उनके पुत्र मकरदवज का जन्म हुआ कि अच्छी बात है प्रूल किरपा है तो अभी हम जा रहे हैं बजरंग बली के दर्सन करें ओ माया देख सकते हैं यह देखिए यह बजरंग बली जा यह देखिए इसमापको बगल से दखा देखा देखा हूं यह देखिए बजरंग बली है और हम एक परकामा लगाने पीचे से कुछ ऐसा दिखता है यहां पर एक जो बाबाजी वाके रहकर समंदर के देख रहे हैं और उनका सिंगार भी इतना सुंदर है मैं को दिखा देता हूं थोड़ा जूम करके यह देखिए काफी सुंदर पस्ति पहन रखें बजरंग बली ने आयार यह मकरजच हनुमान जी है कहा जाता है यह पांडब जी अहां आये थे उनके वारे में उनका हित्यास मलता है तो भी हम उनके से जानने की कोसिस करेंगे तो नीचे चलते हैं मंदिर के दस्तन करने के बाद यहां तो यहां पर रही थी तो उस समय की है तो यहां पर हम चलते हैं तो नीचे जैसे आप पूरा बाडर सप्लाई है कि यहीं है तो यहां पर यह सूला कुए नौ बाबडियां बनाई गई है तो इनके देखेंगे और आप पो बताएंगे कि इनका पानी कभी ने सुकता है आप इसकी हाइड नीचे देख रहा है बट यह हाइड जो आप पो मैंने नीचे से दिखाईती के लिए यह सूला कम स की थी सयारा है तो महराज इंद्र से लड़ाई की थी और उनसे बर्दान माला था कि यहां पर कभी भी पानी कम ना पड़े तो अभी तक उसमें पानी परकरार है और जो अभी भी उसमें पूरी किले में वह सप्लाई हो रहा है तो गाइस अभी हम और आगी जाएंगे यहा की कहानी सूर वीरों की कहानी है तो जर आप सूर वी तरह सुनते हैं चलते हैं तो गाइस अभी हम बीटचंगल में घूं रहे हैं काफी मस्त लग रहा है अभी हमने कमसे कम मैंने देखा काम बंद्र से 20 कुलों मीटर दूर तक चल चुके है यह एकश्या मन नहीं रहे है कि तो जो ढोला मारू थे स्वाजा नल थे उनने भगवान को बली देदी ती क्योंकि यहां पर अकाल पढ़ गया था आप दो सकते तो अपने पुत्र और मारू जो राजस्थान की थी उसकी बली देदी थी तो अभी दो भी देखेंगे और भगवान देखते कितने प्रजा के यह राजा क्या करते थे आप देख सकते हैं अभी आप जो सामने देख रहे हैं यह बोना चोर की हवेली नहों ने कॉफी सोना लूटा था और इनने बरतान था कि यह कभी नहीं पकड़ि जाएंगे तो यह उनकी हवेली अभी आप सिन्दर जाएं तो सोना मिल सकता है बट अभी हम आपको वह दिखाने जाना हूं वह भूमी से अबगत कराने वाला हूं जहां पर राजा नल और उदल के बीच युद्ध हुआ था मल युद्ध हुआ था जिससे वह राणी अपना प्रेम जो उनका प्रेम था फूल वती जो फूला देवी उन्हें जीता था तो वैस अभी हम इस तरव यहां से नीचे तरते हैं तो वहीं मिट्टी है जिसमें राजा हम जो राजा उदल होगे उन्होंने यहां पर युद्ध जीता था तो अभी हम इसके नीचे आ गए यह देखिए तो गाइस यहां से यह उन्होंने युद्ध खेला और ऊपर से बैठके लोग देखा करते थे यहां पर प्रजा या कोई राजा वगेरा जो बड़े-बड़े अदिकारी हुआ करते थे यहां बैठा करते थे और जस सामने एक दौन्दी यहां से आया करता था एक दौन्दी यहां से सामने से रस्ता है तो आप देख सकते हैं दोनों प्रतिदंदी थे वह लोगों के लिए आने के लिए रास्ता था जैसे हमारे डबलू डबलू एफ में होता है वैसे ही यहां पर था तो गई साब मैं आप उपर दिखा देता हूं यह जमीन तो मुझे देखनी थी जलोड पास से और आप जब उपर से देखेंगे तो कुछ उपर से भ्यू इस तरीके का आता है कि यह तो है कि यह देखें आ जग यह उपर से ऐसे और यहां से मल उद्रूआ जालीं के निसां थी यहां जाली इम людिना तो इसमें एक वंकलिना टूट गई थि को तरीक सी जुक्ति थी जिसे मैंने चुभआ आपने देखा जैसे सुल्तान में हो अपनी वीवी के जो सल्टान में अनुस्का के लिए एसे राजा मल यहां पर है और जो आला उदल थे उनोंने अपनी अनुस्का यारी फूला देवी के लिए यहां पर युद्ध किया था अकसी बात न अज़ पता है बहुत से कम लोग पता हुआ और आप जानते हैं तो प्लीज सरूर कमेंट करना कि मुझे पता होना चाहिए कि कितने लोग पुसको जानते हैं तो अभी हम इसके आगे जाएंगे और एक मनसा देवी हैं उनके दर्शन करेंगे जिनसे मन सांथ होने वाला है और अच्छी जगा है